तो thank you very much Yongki Falas जो हमारे को फाउंडर हैं प्रगमा फिक्स के इंडोनेशिया से, और मैं thanks कहना चाहूँगा संतोष जी को जिनकी तरफ से ये टी शर्ट आई है। Thank you आप समझ ले। सर. आप समझ और ये रहे हैं, जो भी टेक्नीशियन अब अपडेट नहीं होगा वो टेक्नीशियन इस लाइन से वापस आउट होने वाला है। जैसे नोकिया के टाइम पे हुआ था, सिम्बियन के टाइम पे हुआ था, जब एंड्रॉयड आ गया था तो बहुत सारे टेक्नीशियन लाइन से आउट हो गए, जो बहुत टाइम पे बहुत अच्छा पैसा कमाया, बहुत अच्छा किया, पर जो टेक्नीशियन अपडेट नहीं होगा वो आउट हैं कि सर हो जाएगा। एक आईसी ले लो, एक आईसी ले लो, उसमें एक बस 1.0 और एक 1.8 चेक कर लो, बस हो गया। तो फिर आप कैसे, आप कैसे बनाएंगे नेटवर्क सेक्शन? हाँ, ऐसे गेले लोगों के साथ में जिनको खुद नहीं पता। और आ, मैं सच बताऊं कि मैं क्या बोलूं उन 1.0 लोगों के लिए। और एक और शब्द जगह आपको 1.8 वोल्टेज आएगा। तो दोस्तों, और बस आप ये चेक कर लेना, आ गया तो ठीक है, और नहीं आया तो WTR change कर देना, पावर change कर देना। सो मुझे लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन सही नहीं है, और मुझे लगता है कि वो सामने टीचर है, टीचर नहीं है, वो एक खुद टेक्नीशियन बनने की कोशिश कर रहा है और वो टीचर बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों इसके बाद मेरा नया तो वीडियो तो देखिएगा जो मैं डेडिकेट करूंगा WTR 3925 को, और इसके बाद जो मैं WTR करूंगा HDR, जो कि दो WTR खत्म होने के बाद मैं HDR 660, और उसके बाद एक और HDR लूंगा जो लेटेस्ट HDR है, जो वन प्लस सिक्स या उसके ऊपर के हैंडसेट में आ रहा है। छोटे छोटे सेक्शन में डालो। जैसे अभी आप मैं आपको सिर्फ वोल्टेज की इन्फॉर्मेशन दूंगा, फिर मैं आपको किसी डाटा की इन्फॉर्मेशन दूंगा, फिर किसी वीडियो में मैं आपको और किसी सप्लाई की इन्फॉर्मेशन दूंगा। सो I hope कि इससे आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा। और हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत। तो हाय my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों आज का कंटेंट है नेटवर्क सेक्शन का। तो आ, मैं नेटवर्क सेक्शन में एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे के वीडियो बना चुका हूँ ऑलरेडी, बहुत लंबे कंटेंट डाल चुका हूँ। लोग बहुत ज़्यादातर देखते नहीं हैं, बहुत लोगों को इतना एक डेढ़ घंटे वाला ऑनलाइन सेक्शन समझ में आता नहीं है। सो मैंने सोचा कि छोटा छोटा टॉपिक छोटे छोटे सेक्शन में डालो। जैसे अभी आप मैं आ, आपको सिर्फ वोल्टेज की इन्फॉर्मेशन दूंगा, फिर मैं आपको किसी डाटा की इन्फॉर्मेशन दूंगा, फिर किसी वीडियो में मैं आपको और किसी सप्लाई की इन्फॉर्मेशन दूंगा। सो I hope कि इससे आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा। और दोस्तों मैं सच बताऊं, अगर आप ऑनलाइन के चक्कर में बैठे हैं, अगर आप अपना भविष्य एक ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में देख रहे हैं तो प्लीज़ पैसे बर्बाद मत कीजिए, क्योंकि मैं अक्सर अपने इंस्टीट्यूट में 10-15 लोगों को ऐसे एडमिशन देता हूं जो ऑनलाइन कोर्स करके ही मेरे पास आते हैं और फिर रोते हैं और कहते हैं कि सर हम तो सीख कर आ गए हैं और हमें ऑनलाइन में कुछ मिला नहीं, क्योंकि ऑनलाइन में पैसा वेस्ट होता है। तो प्लीज़ आप ऑनलाइन कोचिंग लेने से बचें और आप ऑफलाइन जाएं आप, क्योंकि दोस्तों ये एक मोबाइल ट्रेनिंग है, जितना आप हाथ से काम करेंगे, जितना आप प्रैक्टिकली करेंगे, उतना ही आप सीख पाएंगे। सिर्फ लाइनों की जानकारी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, और लाइनों की जानकारी भी सटीक और प्रैक्टिकली होनी चाहिए जो कि बोर्ड पे काम करे। सो ये चीज़ मेरी आप अगर मान सकते हैं तो प्लीज़ मानिएगा। आप हमें अब मत ज्वाइन करो भाई, asiatelecom को ज़रूरत नहीं है। asiatelecom के ऑलरेडी बहुत स्टूडेंट है इंडिया भर से, और
asiatelecom देश विदेश से स्टूडेंट कभी नहीं लेता है दोस्तों, क्योंकि जित हम मैं इसलिए बाहर के कंट्री से बच्चे नहीं उठाता हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग हमको कॉल करते हैं, ऐसा नहीं है, बट हम जानते हैं कि लैंग्वेज का एक फ़र्क पड़ता है। और दोस्तों जब तक कि मैं तुमसे कनेक्ट नहीं हो पाऊँगा हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट, मैं तुम्हें समझा नहीं पाऊँगा, ये मैं बिलीव करता हूँ। इसलिए मैं साउथ के उन लोगों को भी, को भी एडमिशन नहीं देता जो कन्नड़ या जो तमिल या इस तरह से बोलता है, जिनको हिंदी थोड़ा थोड़ा आता है, मैं थोड़ा थोड़ा वाले को भी एडमिशन नहीं देता हूँ। यही मेरी यूएसपी है, क्योंकि दोस्तों पैसा कमाना होता तो फिर मैं सब पहला व्यक्ति मैं होता है इस देश में जो ऑनलाइन कोर्स लेके आता है और अपनी चीज़ को ऑनलाइन देना मुझे सबसे अच्छे से आता है। बट मैं जानता हूँ ऑनलाइन देना, ऑनलाइन दोस्तों एक ये बिज़नेस है और इस बिज़नेस से बचें लोगों के, तो मैं यही कहना चाहूँगा। और कोई भी ऑनलाइन दे रहा तो उसको बोले भाई हम ऑफलाइन आएंगे, आप हमें पढ़ाइए, और अगर हम नहीं पढ़े तो हमारी फ़ीस वापस कर दीजिए, सीधी सी बात है। और यही होगा अब से आने वाले समय में। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक नेटवर्क के लिए कुछ आ, मैं डायग्राम्स खोलूंगा। आज जो सेक्शन है वो डेडिकेट है WTR 2965 को। दोस्तों इसके बाद मेरा नया वीडियो देखिएगा जो मैं डेडिकेट करूंगा WTR 3925 को, और इसके बाद जो मैं WTR करूंगा HDR, जो कि दो WTR खत्म होने के बाद मैं HDR 660, और उसके बाद एक और HDR लूंगा जो लेटेस्ट HDR है, जो वन प्लस सिक्स या उसके ऊपर के हैंडसेट में आ रहा है। तो अगर मैं बात करूंगा नोट 10, नोट 11, इन सब में कौन सा आ रहा है भाई, इन सब की तो कोई बात ही नहीं करता है, लोग अभी भी पड़े हुए हैं फाइव ए में, और क्या ही बोले, मतलब कुछ बोलने को रहा नहीं है। खैर तो आज कंसेप्ट शुरू किया, तो आज कंसेप्ट शुरू करते हैं नेटवर्क सेक्शन के लिए। मुझे कमेंट करके बताइए जो मैं थोड़ा थोड़ा सा सेक्शन देने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या वो मैं सही कर रहा हूँ या मुझे एक घंटे या डेढ़ घंटे की क्लास देनी चाहिए, क्योंकि मुझे पता है खुद है, मुझे देखो लोगों को 10 साल का एक्सपीरियंस होता है मार्केट में आए हैं, मुझे 10 साल का एक्सपीरियंस पढ़ाने का है। सो मैं आपको, आप बिलीव करो कि मुझे पता है कि स्टूडेंट क्या मांगता है, स्टूडेंट को क्या चाहिए और कैसे देना है, और इस बात में हम एक्सपर्ट है दोस्तों, ठीक है। सो, चलिए बात करते हैं नेटवर्क सेक्शन में। आज हम बात करेंगे WTR, आज हम बात करेंगे WTR 2965 की। दोस्तों WTR, WTR तो बहुत लोग करते हैं, ये ट्रांसमिटिंग IC होती है, इसको ट्रांससीवर, दोस्तों WTR की लोग बहुत सारी बातें करते हैं, ये इसका फुल फॉर्म किसी को नहीं पता। तो इसका फुल फॉर्म होता है वायरलेस ट्रांस रिसीवर, मतलब एक ये ट्रांस रिसीवर IC है। तो बेसिकली अभी बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है फोर जी पी एफ ओ, हालांकि वो पी एफ ओ नहीं है, बहुत सारे लोग उसको आर एफ भी बुलाते हैं। खैर कुछ भी हो सकता है, ये हम कुछ भी किसी को भी बोल सकते हैं, अपनी अपनी राय होती है, पर टेक्निकली व्यू जो होगा वही सही होगा। अगर मैं बात करूं दोस्तों, आज मैं आपको WTR के कुछ फंक्शन बताना चाहता हूं। सबसे पहले मैं कुछ वोल्टेज की बात कर लेता हूं, उसके बाद मैं आपको तीन डायग्राम खोलता हूं, वो भी अच्छे लेटेस्ट डायग्राम जो, या वो डायग्राम जो सबसे ज़्यादा रनिंग है अभी की डेट में। आप मुझे कमेंट करके बताओ किस पर्टिकुलर डायग्राम का आप ये सेक्शन चाहते हो, मैं उस पर्टिकुलर डायग्राम पर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। सो, अभी मैं फिलहाल WTR की मेन वोल्टेज की बात करता हूं कि उसकी वोल्टेज की Configuration क्या है, क्या क्या उसकी वोल्टेज की रिक्वायरमेंट है, फिर हम इसमें ढूंढेंगे ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों, तो सबसे पहले अगर मैं कंसेप्ट की बात करूं तो पहला कंसेप्ट जैसे मैंने आपको बता रहा, मैं आपको आज WTR
2965 के Voltage Configuration की बात करूंगा। मैं पीएफओ पे भी एक अलग वीडियो बनाऊंगा, तो मैं छोटे-छोटे सेगमेंट पे वीडियो बनाऊंगा तो ही आप लोग देखेंगे और आप लोगों को समझ में आएगा, यही मैं समझ रहा हूँ। सो, अगर मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ पर, तो अगर हम इसकी बात करें दोस्तों, ये आपकी आईसी है और इस आईसी की एक्चुअल रिक्वायरमेंट क्या है। बहुत सारे लोग अपने वीडियो में बोलते हैं, बट दोस्तों मैं सच बताऊं, एज अ टेक्निकल पर्सन देखने में मुझे बुरा लगता है, बुरा फील होता है जब कोई सही तरीके से जानकारी नहीं देता है, या एक टीचर लेवल पे आपको एक एक्सपर्ट लेवल पे जानकारी देनी चाहिए। अगर आप WTR पे दो लाइन खींच के ये बताते हैं कि आपको एक जगह पॉइंट नाइन या वन पॉइंट जीरो और एक जगह आपको 1.8 वोल्टेज आएगा, तो दोस्तों और बस आप ये चेक कर लेना, आ गया तो ठीक है और नहीं आया तो WTR change कर देना, पावर change कर देना। सो मुझे लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन सही नहीं है और मुझे लगता है कि वो सामने टीचर है, टीचर नहीं है, वो एक खुद टेक्नीशियन बनने की कोशिश कर रहा है और वो टीचर बिल्कुल भी नहीं है। तो अब बचे हैं ऐसे लोगों से। तो अब इसका सही कंसेप्ट क्या है और सही रीज़न क्या है। देखो, मैंने WTR पे भी बहुत पहले, आप सोचो कि मैंने दो साल ढाई साल पहले एक वीडियो बनाया था और उस पर आप भी SDR पे वीडियो बनाया था, बहुत डेडिकेट वीडियो बनाया था जिसमें मैंने SDR के हर एक अंदर पैड पर वोल्टेज बताए थे। सो अब मैं आपको रियलिटी बताता हूँ दोस्तों। रियलिटी ये बिल्कुल भी नहीं है, रियलिटी ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम बात करें WTR पे एक 1.80 वोल्टेज आता है और एक 0.89 और एक 1.8। रियलिटी अलग है, रियलिटी एक्चुअल में क्या है चलिए बात करते हैं। तो अगर मैं बात करूंगा WTR की, तो देखिए ये यहाँ पर जो WTR है दोस्तों, पहले उसको हम वोल्टेज का कार Configuration समझ रहे हैं। सो दोस्तों इसको बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। ये बेसिकली तीन, अगर हम बात करें इसके अंदर, अगर तीन सेगमेंट हैं इसके अंदर, तीन सेगमेंट अगर मैं इसकी बात करूं, हालांकि मैं सिर्फ वोल्टेज की बात करने वाला था पर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। यहाँ पे एक DRX, अगर हम इसके अंदर की बात करें, एक यहाँ पर रिसीविंग और एक यहाँ पर ट्रांसमिटिंग। सो आप देखिए तीन सेगमेंट इस आईसी के अंदर वर्क कर रहे हैं, एक DRX, एक रिसीविंग और एक ट्रांसमिटिंग यहाँ पर काम कर रहा है। सो बेसिकली अगर मैं बात करूँ, और DRX की भी अपनी अलग-अलग अलग-अलग फुल फॉर्म्स होते हैं। सो अगर मैं बात करूं, इन तीनों को ही रिक्वायरमेंट होती है वोल्टेज की, इन तीनों को ही रिक्वायरमेंट होती है वोल्टेज की, क्योंकि ये तीन सेगमेंट, दो प्राइमरी हमारे रिसीविंग सेक्शंस होते हैं, जिसमें से एक हमारा प्राइमरी रिसीविंग सेक्शंस जो हमारा RX होता है, जिसको हम प्राइमरी रिसीविंग सेक्शन कहते हैं, और एक दूसरा हमारा रिसीविंग सेक्शन होता है जिसको हम DRX कहते हैं। तो दोस्तों ये तीन सेक्शन मिलाकर हमारा बेसिकली ट्रांसमिटिंग बनता है, जिसको हम WTR बोलते हैं। अगर मैं इसको बोलूँ, ये हमारा WTR मिलकर बनता है वायरलेस ट्रांससीवर। आप देख रहे हैं वायरलेस ट्रांससीवर। सो ये होता है डिवर्सिटी रिसीविंग सेक्शंस, इसको बोलते हैं रिसीविंग। ये हमारी प्राइमरी रिसीविंग हो जाती है। इसलिए हमारे बेसिकली हर फोन में दो एंटीना यूज़ किए गए हैं। आप नोटिस कीजिएगा, आपके हर फोन पे दो एंटीना यूज़ किए गए हैं। ये प्राइमरी एंटीना है जो नीचे सब बोर्ड से आता है, और ये आपका
डिवर्सिटी एंटीना है जो आपका ऊपर के बोर्ड से आता है। आपके ऊपर के बोर्ड में एंटीना सॉकेट लगा होता है। जनरली जो आरएफ केबल होती है वो आपकी प्राइमरी रिसीविंग सेक्शन में होती है। अब मैं बात करूंगा, ये है ट्रांसमिटिंग। इस आईसी के बिना ना रिसीविंग हो सकती है ना ट्रांसमिटिंग हो सकती है। रिसीविंग दो प्रकार की, जैसे मैंने आपको बताया, सो ये डिवर्सिटी रिसीविंग बोल सकते हैं इसको, और, और ट्रांसमिटिंग तो आप तो जानते हैं, जब हम कॉलिंग करते हैं तो हमारी आवाज़ या हमारे जो सिग्नल्स होते हैं डिजिटल से एनालॉग होकर वो ट्रांसमिट होते हैं। सो ये चीज़ आप समझो। तो जब एक, जब एक WTR में या किसी भी एक ट्रांससीवर में जब तीन सेक्शंस होते हैं तो तीनों को ही अलग-अलग वोल्टेज चाहिए। तो फिर आप कैसे बोल सकते हैं कि सर एक आईसी ले लो, एक आईसी ले लो, उसमें एक बस 1.0 और एक 1.8 चेक कर लो, बस हो गया। तो फिर आप कैसे, आप कैसे बनाएंगे नेटवर्क सेक्शन? हाँ, ऐसे गेले लोगों के साथ में जिनको खुद नहीं पता। और मैं सच बताऊं कि मैं क्या बोलूं उन लोगों के लिए कोई शब्द नहीं है। तो जब आप लोगों को ये नहीं पता है कि अंदर एक्चुअल में वोल्टेज किसको चाहिए, तो आप बाहर वोल्टेज ढूंढ क्यों रहे हैं? और आप अगर एक दो वोल्टेज ढूंढ के आप अगर ये सोच रहे हैं चलो ये चार फ़ोन तो बन गए, और जब बाकी के चार फ़ोन जो आप अंदर नहीं ढूंढ रहे हैं उसका क्या? सो ये होता है पूरी नॉलेज का नहीं होना। ठीक है दोस्तों, तो अगर मैं बात करूं तीन सेक्शंस आपके यहाँ पे WTR के अंदर होते हैं, तो इन तीनों को ही वोल्टेज दिए जाते हैं। अब तीनों को वोल्टेज किस तरीके से मिलते हैं अंदर ये पूरा पैड वाइज चेक करना होता है। अभी बहुत हो गया है आईसी के ऊपर कंपोनेंट पे काम करना, अब मिड लेयर पे काम करना सीख लो। और अगर नहीं आता है तो फिर जब 5G आएंगे तो आप बिल्कुल 3G, 2G और 4G ऐसे ऐसे किनारे हो जाएंगे कि आप ऐसी सिम हो जाएंगे जो आपको कोई यूज़ नहीं करना चाहेगा। आप समझ रहे हैं, जो भी टेक्नीशियन अब अपडेट नहीं होगा वो टेक्नीशियन इस लाइन से वापस आउट होने वाला है। जैसे नोकिया के टाइम पे हुआ था, सिम्बियन के टाइम पे हुआ था, जब एंड्रॉयड आ गया था तो बहुत सारे टेक्नीशियन लाइन से आउट हो गए, जो बहुत टाइम पे बहुत अच्छा पैसा कमाया, बहुत अच्छा किया, पर जो टेक्नीशियन अपडेट नहीं होगा वो आउट हो जाएगा। सो आप देखिए इसकी फोटो खींच लेना कि WTR के अंदर तीन सेक्शंस होते हैं। DRX जिसको आपने देखा होगा, तो तीन सेक्शंस होते हैं, DRX, RX और TX, diversity receiving section, और ये हमारा प्राइमरी रिसीविंग और ट्रांसमिटिंग सेक्शन। अब मैं बात करता हूँ इन तीनों सेक्शंस को आप कैसे ढूंढेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक रनिंग मोबाइल लिया है redmi 8A, और 8A में सबसे ज़्यादा नो सर्विस देखा गया है। और मैं ये नहीं कहूँगा कि अगर मैं जो बता रहा हूँ इससे अगर आपका काम नहीं हुआ तो कहीं से नहीं होगा, क्योंकि नेटवर्क सेक्शन दोस्तों एक ऐसा सेक्शन है जहाँ पर कॉइल, कैपेसिटर से लेकर इतने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट छोटे छोटे स्विचर, फिल्टर और ये सारे जो डुप्लेक्सर जो दिए रहते हैं कंपोनेंट्स,
इन कंपोनेंट से भी जो बॉन्डिंग कंपोनेंट्स हैं, जो जो बेसिकली दो नेट दो सिग्नल को एक करके भेज रहे हैं, या स्विचर हैं जो नेटवर्क की स्विचिंग कर रहे हैं, सो ये सारी चीज़ों से भी हमारे को फ़र्क पड़ता है। इस सारी चीज़ों से भी हमारा नेटवर्क नहीं आ सकता है, बट हमको समझना पड़ेगा हमारा बैंड कौन सा चल रहा है। सो ये बैंड पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर, ये आपने देखा होगा कि यहाँ पर मैंने एक लेआउट ओपन किया हुआ है। यहाँ पर मैं इसके नेटवर्क सेक्शन पे जाऊँगा तो आप ये तो ऑब्वियस है, जो लोग नहीं जानते मैं बता देता हूँ, अपने पीसीबी में अपने WTR अपने मेन ट्रांसरीसीविंग आर एफ आई सी, जिसको हम आई एफ या इंटरमीडिएट आई सी भी कहते हैं। जैसे मैंने पहले बोला, बहुत सारे लोग आर एफ को पी एफ ओ भी बुलाते हैं और इसको ट्रांसमिटिंग कहते हैं, बस अपने अपनी लैंग्वेज अपने अपना नॉलेज में। सो यहाँ पर अगर मैं बात करूँगा, ये मेरा यहाँ पे WTR है, अगर मैं इसको डबल टिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरा WTR ओपन हो जाएगा। सो दोस्तों, कभी भी अगर आपको WTR 2965 पे आपको वोल्टेज चेक करना है कि आपको कहाँ वोल्टेज मिलेंगे, सो आप इस आईसी को इसके स्कीमेटिक में ओपन करो और इसको डबल टिक कर दो, ठीक है। और इसको डबल टिक करने के बाद दोस्तों, इसको डबल टिक करने के बाद अभी फ़िलहाल मैं इसी मोबाइल में दिखाता हूँ। इसको डबल टिक करने के बाद आप देखिए इस आईसी पे पहुंच गए। अब यहाँ पर सबसे पहले आप जब भी, भी आईसी पे पहुंचो तो हमेशा इस आईसी का नंबर देखो, इस आईसी के नंबर पे क्या लिखा हुआ है। सो अगर मैं आपको बताऊं, इस आईसी के नंबर पे दो चीज़ लिखी हो सकती है। ये दोस्तों जी, जैसे जब भी आप आईसी के पास पहुंचे तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे आपको दो चीज़ मिलेगी, या तो नंबर देखने को मिलेंगे या तो यहाँ पे आपको अल्फ़ा देखने को मिलेगा, अल्फ़ा न्यूमेरिक, न्यूमेरिक 1 2 3 4 या ए बी सी डी। तो फिलहाल यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे बी है, तो इसका मतलब यहाँ पे नंबर देखने को मिल रहे हैं। सो हम सबसे पहले यहाँ पर ए सेलेक्ट करेंगे और ए सेलेक्ट करने के बाद हम देखेंगे कि हमारा यहाँ पर मैं ए सेलेक्ट करता हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पर ए सेलेक्ट किया हुआ है। अब यहाँ पे आप देखिए ये, सो ये कंट्रोल में आ गए। दोस्तों आपको पावर के अंदर आना है। यहाँ पे दो सेक्शंस होते हैं, कंट्रोल और एक पावर। और आप नोटिस करेंगे यहाँ पे हमें कहीं पे भी वोल्टेज नहीं देखने को मिल रहा है। जैसे आप देख सकते हैं DRS, यहाँ पर आपको डिवर्सिटी, रिसीविंग ऑप्शंस, रिसीविंग की सप्लाई आपको देखने को मिल रही है, जो कि एक हाई बैंड की होगी। बेसिकली तीन बैंड हमारे सेक्शन में चलते हैं, लोअर, मिडिल और high band. So low band, high और मिडिल। सो बेसिकली यहाँ पे देखिए कंट्रोल है, और अभी मैं क्योंकि मैं ए पे सर्च कर रहा हूँ, अब मैं यहाँ पर बी में सर्च करूँगा। सो देखिए अब मैंने यहाँ पर बी में लिखा हुआ है और अब वापस सर्च करूँगा तो आप देखिए यहाँ पे पावर आ चुका है, ठीक है। सो दोस्तों ये WTR 2965 का डायग्राम है, मैं पहले फिर से बता रहा हूँ। अब आप नोटिस कीजिएगा यहाँ पर आपको तीन चीज़ें दिखाई दे रही हैं, ध्यान दीजिएगा, तीन चीज़ें जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। अभी भी ये वीडियो मुझे लगता है ऐसा एक जो जिस टाइप का वीडियो मैं बना रहा हूँ उस टाइप का वीडियो मुझे नहीं लगता यूट्यूब में होगा। और दोस्तों मैं कितना ही कोशिश कर लूँ पाँच मिनट का वीडियो बनाने की, पर साला बनता ही नहीं है। साला वीडियो आगे चला ही जाता है, आधे घंटे से ऊपर हो ही जाता है। मैं कितना ही कोशिश कर लूँ कि मैं गेले जैसा गेले लोगों जैसा वीडियो बना लूँ, पर बनता ही नहीं है। क्या करूँ यार,
कुछ कमेंट करके बताओ क्या करूँ। हाँ, क्योंकि मैं जितना भी नॉलेज दूं तो मेरा मन में आ ही जाता है कि यार ये भी बताओ, ये भी बताओ। <laughs> आप देखिए दोस्तों, ये आपकी WTR 2965 है और इसमें आप अपनी कॉपी में इसके नंबर नोट कर लीजिएगा, 835, 825, 830। और यहाँ पर हम बात करेंगे, ये आपका 17 है। सो दोस्तों यहाँ पर जो वोल्टेज आते हैं, हम बात करें ये तीनों आपस में कनेक्टेड होते हैं, पहली बात। और कैसे कनेक्ट होते हैं मैं आपको ये भी बताता हूँ, कैसे कनेक्ट होते हैं ये भी बताता हूँ। ये WTR 2965 आगे यहाँ पर दिखाऊंगा, फिलहाल यहीं बना देता हूँ। इसके साथ एक रजिस्टर लगा होगा, इसके साथ एक रजिस्टर लगा होगा, इसके साथ एक रजिस्टर लगा होगा, जीरो ओम्स का, जीरो ओम्स का, जीरो ओम्स का। और उसके बाद फिर ये लाइन यहाँ पर जाके कनेक्ट होगी और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे पॉइंट नाइन या एक वोल्टेज, जो हमें इस WTR का सबसे पहला वोल्टेज हम चेक करते हैं सिम लगाने के बाद, जो आप देखा होगा अप डाउन भी करता है, है ना। सो ये आपको देखेंगे। अब आप नोटिस करो, आप सिर्फ ये वोल्टेज देखते हो और बोलते हो सर वोल्टेज आ रहा है और सारी चीज़ ओके है, पर अभी भी नो सर्विस आ रहा है, क्यों? तो क्यों देख रहे हो ऐसे गिले लोगों का वीडियो है, सच बताऊं यार। तो यार आप देखो, आपकी आईसी के अंदर ये वोल्टेज तीन जगह जा रहा है, आप उसने तीन जगह देखना है, एक जगह नहीं देखना। हो सकता है ये इधर जा रहा हो, हो सकता है ये वाला रजिस्टर ओपन हो गया हो, हो सकता है कि ये पैड, ये पैड पे वाटर आ गया हो, मतलब ये एक तरह से यहाँ पर पानी जम गया हो, जिसको हम रस्ट बोलते हैं, करसन्स। तो बेसिकली यहाँ पे पानी जम गया हो। सो आप नोटिस करो यहाँ पर तीन जगह पे वोल्टेज मिल रहा है। अब इसकी फोटो खींच लो पहले, ठीक है। तीन जगह पे आपको वोल्टेज मिल रहा है, एक आपके रिसीविंग सेक्शन को, एक आपके ट्रांसमिटिंग सेक्शंस को। रिसीविंग ये प्राइमरी रिसीविंग है, ये प्राइमरी रिसीविंग है, ठीक है। ये आपकी पीएफओ से आ रही है और ये आपकी मेन एंटीना से होते हुए वो वाली रिसीविंग है। हालांकि ये एंटीना वाला नहीं है, आप ये मत बोल देना Devratn Agrawal ये बोला है नीचे से एंटीना से केबल आते हुए यहाँ आ गई, <laughs> नहीं नहीं ऐसा नहीं मेरे भाई। और ये आप देखिए DIG, सो ये आपकी यहाँ पे DRX वाले सेक्शन की रिसीविंग है। सो बेसिकली यहाँ पर डाइवर्सिटी रिसीविंग, प्राइमरी रिसीविंग और ट्रांसमिटिंग रिसीविंग, तीनों रिसीविंग यहाँ तीन, जब तक WTR को इन तीनों पर वोल्टेज अलग अलग सेक्शन पे नहीं मिलेंगे आपका सेट का नो सर्विस बना रहेगा। तो आपको इन तीनों पर वोल्टेज चेक करना होगा, इन तीनों पर, ठीक है। और अगर मैं बात करूं फिर तब जाके इस पर यहाँ पर एक देखिए RF, so main RF, RF क्या होता है? RF हम यहाँ पे बोलते हैं पीएफओ के लिए। जैसे हम यहाँ पे फिलहाल ये अपने आप को RF किसके लिए बोल रहा है, ये अपने पीएफओ के आने वाले वोल्टेज के लिए बात कर रहा है, जो यहाँ पे हम 4G network की बात कर रहे हैं तो सो यहाँ पर उसके लिए उन्होंने एक अलग वोल्टेज दिया हुआ 1.4, 1.8 वोल्टेज। तो बेसिकली इस तरीके से यहाँ पर तीनों पर ये वोल्टेज आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको इस लाइनों को, आपको इस लाइनों को ऐसे चेक करना है कि ऐसे उतार के अंदर से पैड से बाहर तक की कंपोनेंट की कनेक्टिविटी चेक करना है। और ये जब तक आप चेक नहीं करेंगे तब तक आपका नो सर्विस बना रहेगा। आपको नेटवर्क में हर तरह के वोल्टेज मिलेंगे और तब भी, भी आपको समझ में नहीं आएगा ये साइड मुझसे तो बन ही नहीं रहा है।
सो ये ये मसला है। तो थैंक यू वेरी मच योंकी फलास जो हमारे को फाउंडर हैं प्रगमा फिक्स के इंडोनेशिया से, और मैं थैंक्स कहना चाहूँगा संतोष जी को जिनकी तरफ से ये टी शर्ट आई है। थैंक यू सर. और ये हमने अपने सारे स्टूडेंट को प्रोवाइड करवाई है इस बार, और बहुत अच्छी है। और यहाँ पे वाइट कलर में आप देख सकते हैं टी शर्ट। सो प्रगमा फिक्स की तरफ से काफ़ी अच्छी क्वालिटी है सर, प्रीमियम क्वालिटी के साथ टी शर्ट भेजे हैं। किसी भी का डायग्राम ना मिले, और जब डायग्राम ना हो तो फिर asiatelecom के पास आइए, तो आप, आपको asiatelecom उस सेक्शन में पढ़ाएगा जिसका डायग्राम नहीं होता है, और उसकी एक एक पिन एक एक सप्लाई बताएगा। तो यहाँ पे हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और ये नॉलेज आपको बहुत अच्छा लगा होगा। कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो लंबा तो नहीं हो गया और आपको नॉलेज कैसा मिला। Thank you very much. से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा। क्या नाम है आपका? संतोष। अभी आप क्या करने वाले हैं? उसका सीपीयू निकल रहा हूँ। कौन सा फ़ोन है ये? M I Y Y one. Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं। सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।